नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है टेक्निकल नवोदय विद्यालय समिति में वैकेंसीज आ चुकी है नवोदय विद्यालय में और 1950 वैकेंसीज है। ये मत सोचिएगा यहाँ पे इंजीनियर के लिए भी वैकेंसीज है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। नवोदय विद्यालय समिति में पूरा डिटेल समझेंगे। रिक्वायरमेंट 2022 21 से 22। तो यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी है, यहाँ पे देख सकते हो junior engineer, civil engineer, translator officer, junior secretary, बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो आपके लिए बहुत बेनिफिट हो सकता है। तो चलिए वीडियो को पूरा स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे पूरा डिटेल्स दिया है पोस्ट वाइज मैं देखेंगे। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन सी असिस्टेंट कमिश्नर में पोस्ट है ग्रुप ए में आप देख सकते हो। तो यहाँ पे वैकेंसी आप टोटल नंबर पाँच है। बाकी असिस्टेंट कमिश्नर में है आपकी total number two, female staff nurse, ये तो आप लोगों के लिए नीड नहीं है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर ये भी आपके लिए नीड नहीं है क्योंकि आप इंजीनियर भी। ऑडिट असिस्टेंट ये इसमें ग्यारह वैकेंसीज है, ये भी नहीं है। ट्रांसलेटर ऑफिसर ये भी नीड नहीं है। बाकी ये आ गया सिविल इंजीनियर के लिए। सिविल इंजीनियर के लिए एक वैकेंसीज है, वो भी जनरल कैटेगरी में, तो फॉर्म को भर सकते हो। पोस्ट कोड जीरो सेवन है। और जूनियर इंजीनियर यहाँ पे डिप्लोमा और बीटेक दोनों वालों इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। एक वैकेंसी है, बाकी आप फिल कर सकते हो। स्टेनोग्राफर में भी है ग्रुप सी में, तो यहाँ पे देख सकते हो वैकेंसी। फिर आप ऑपरेटर में है वैकेंसी चार, कैटरिंग असिस्टेंट में टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है एट्टी सेवन, देख सकते हो। <coughs> बाकी आपके जूनियर सेक्रेट असिस्टेंट में है टोटल आठ, फिर जूनियर असिस्टेंट सेक्रेटरी में यहाँ पे बहुत ज़्यादा वैकेंसीज हैं, छः छः सौ बाईस वैकेंसीज हैं। इसका भी देखेंगे कि कौन कौन एलिजिबल है, ठीक है। चलो इलेक्ट्रिकल कम प्लम्बर के लिए है, बहुत अच्छी वैकेंसी है, जो प्लम्बर में काम करना चाहते हैं, दो सौ तिहत्तर वैकेंसीज हैं। फिर लैब अटेंडेंट के लिए है एक सौ बयालीस। तो ये सीटें हैं गाइस, देख सकते हो। मैस हेल्पर के लिए छः सौ उनतीस, मल्टीटास्किंग ग्रुप सी तेईस वैकेंसीज। तो ये सारी चीज़ें हैं पोस्ट की वाइज आप देख सकते हो। पोस्ट वाइज जो है लेवल, आपकी सैलरी भी अच्छी खासी रहेगी। पोस्ट कोड वन के लिए सैलरी मास्टर डिग्री चाहिए उसके लिए। फिर इसके बाद दूसरा असिस्टेंट कमांडर के लिए आपको graduate degree for recognise university, फिर आपको एट साल का सर्विस लेवल होना ज़रूरी है, तो इसको छोड़ सकते हैं। बाकी असिस्टेंट सेक्शनल ऑफिसर के लिए डिग्री और डिग्री अनिवार्य है, तो इस फॉर्म को आप फिल कर पाओगे। डिग्री अनिवार्य है तो आप फॉर्म फिल कर पाओगे, ठीक है। बाकी ऑडिट असिस्टेंट के लिए आपको भी थ्री ईयर एक्सपीरियंस अकाउंटेंट ये भी छोड़ सकते हो। ट्रांसलेटर ऑपरेटर ये भी आपके लिए काम लायक नहीं है। तो मैं जूनियर इंजीनियर की बात यहाँ पे करना चाहूँगा। जूनियर इंजीनियर देख सकते हो, post code zero seven, pay scale आपके उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ, पे मैट्रिक्स है, पैंतीस ईयर्स है, एज लिमिट लेवल फाइव है। यहाँ पे डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग है, three year diploma regular experience three year of candidate पर <coughs> construction building must must be in central state government authority. तो यहाँ पे एक्सपीरियंस तीन साल मांगा है, आपके पास है तो इस फॉर्म को फिल कर पाओगे, ठीक है।
स्टेनोग्राफी का है गाइस, कंप्यूटर ऑपरेटर का है, तो कंप्यूटर ऑपरेटर में अच्छी खासी सैलरी भी है, तो इसको भी फिल कर सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे जूनियर सेक्रेटरी, ये भी थोड़ा सा अजीब सा है जूनियर सेक्रेटरी में। बाकी इस, ये तो आपको प्लम्बर तो बेकार है आप लोगों के लिए, नहीं है इंजीनियर खास कर के लिए। बाकी मल्टीटास्किंग टेंथ लेवल का है, ये आप फॉर्म फिल कर पाओगे, ठीक है। बाकी ये है, बहुत सारी चीज़ें डिटेल है, देख सकते हो गाइस। बाकी और भी डिटेल जो भी चाहिए आप ज़रूर पूछिएगा। बाकी वैकेंसी अच्छी खासी है, आप फॉर्म को फिल करिए और इंजॉय करिए। सिलेबस देख सकते हो, सिलेबस कोई टफ नहीं है, रीजनिंग है, यहाँ पे है टेन क्वेश्चन, फिर लैंग्वेज है इंग्लिश में है ट्वेंटी क्वेश्चन, फिर जनरल अवेयरनेस है। पार्ट फोर में एकेडमिक जिससे बिलोंग करते हो उसकी है, ठीक है। बाकी ये देख सकते हो, फोर्थ ये है, इंटरव्यू होगा तो इंटरव्यू में देख सकते हो फॉर पोस्ट, ये सारी चीज़ें सिलेबस है, आप देख सकते हो गाइज। ओके, वीडियो अच्छे लगे तो like and share and subscribe कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।